आज हम बनाएँगे paneer lababdar. इसके लिए प्याज लिया है। प्याज को अच्छे से एक चम्मच तेल डालकर भून लेंगे। लाल होने तक इसको हम भूनेंगे। उसके बाद मिक्सी में इसको मैंने पीस लिया है। साथ ही डालेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन का। इससे हमारा टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी का। साथ ही डाल दिए हैं टमाटर, दो मैंने टमाटर लेकर पीस लिए हैं। साथ ही हल्दी डाल देंगे, गरम मसाला डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे इसमें लाल मिर्च। और मैंने फ्रेश मलाई ली है, आप चाहें इसमें क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। और बेसन डाला है तो पानी बिल्कुल डालेंगे, थोड़ी सी चीनी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही नमक डाल देंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी कसूरी मेथी बिल्कुल डालें, बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे हमारी सब्ज़ी में। और बस हमारा पनीर बिल्कुल बनकर तैयार होने वाला है। इसके अंदर बहुत कम समय लगता है। पनीर डाल देंगे और इसको ढककर पाँच से सात मिनट के लिए स्टीम करेंगे। और लीजिए बनकर बिल्कुल तैयार है हमारा paneer lababdar. लाइक, शेयर और कमेंट करें। Bye bye.